हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो फाइटर की दोस्तों डे नाइन की world wide box office collection पे बात करने वाले हैं। एंड देखो यहाँ पे मेकर्स ने भी यानी कि वायाकॉम 18 ने भी एक पोस्टर यहाँ पे जारी किया है जिसमें वहाँ पे world wide box office collection का नंबर लिखा हुआ है साफ साफ। अब देखो एक बात यहाँ पे मैं एक पूछना चाहता हूँ, मैं कोई यहाँ पे नेगेटिविटी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ पूछना चाहता हूँ, ऐसे पॉजिटिवली पूछना चाहता हूँ जिससे कि जो फैंस हैं और जो सपोर्ट में हैं वो कम से कम यहाँ पे संयम से बैठ जाएं एंड आराम से बैठ जाएं और वो आराम से देख लें कि एक्चुअली में ये हो रहा है। देखो भाई स्टार्टिंग में जो क्रिटिक्स थे यानी कि तरण आदर्श साहब, वो मेकर्स के थ्रू यहाँ पे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन दे रहे थे, बहुत अच्छी बात है दे रहे थे, लेकिन उन्होंने बंद क्यों कर दिया और मेकर्स ने क्यों बंद करवा दिया? यार चलने देते, चलने देते, या फिर खुद यहाँ पे मेकर्स वायाकॉम 18 के मतलब वहाँ पे कुछ यहाँ पे फिगर आउट कर देते तो पब्लिक को यहाँ पे चैनो सुकून मिल जाता। अब देखो एक चीज़ ना यहाँ पे क्लियर नहीं हो रही है, यहाँ पे मेकर्स ने ना अपना कायल बना दिया है, अपना कायल बना दिया कि सिर्फ मेरे पोस्टर का इंतज़ार करो, मैं हर हफ्ते एक पोस्टर दूंगा जिसमें वो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन लिखी होगी जो कि वर्ल्ड वाइड होगी, और वो भी देखो डेली बाय डेली नहीं आ रहा है, तीन चार दिन पाँच दिन छोड़ के वो ये लोग दे रहे हैं। फिलहाल दोस्तों ये है कि देखो अभी जो डे नाइन की world wide box office collection जो ट्रेड पे आ चुकी है, अब उसमें जो ओवरसीज़ की कलेक्शन है वो ज़्यादा है, वो ज़्यादा है। एंड अब मैं आपको यहाँ पे एक जो क्रिटिक्स हैं उनका नाम है निशित शॉ, काफ़ी बड़े क्रिटिक्स हैं, उन्होंने एक अपना यहाँ पे फिगर जारी किया है और ओवरसीज़ का, और उसको ओवरसीज़ में अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो वो लगभग लगभग ट्रेड में जो ओवरसीज़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आ रहा है उससे कम है, उससे कम है। अब ऐसा क्यों है? अब इसी वजह से किस पे भरोसा किया जाए, हम ट्रेड पे भरोसा करें या फिर जो क्रिटिक्स के पास डाटा आ रहा है उस पे? और क्रिटिक्स के पास जो डाटा आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है? अब अगर मेकर्स की तरफ से आ रहा है तो मेकर्स का तो देखो ज़्यादा होना चाहिए, समझ रहे हो, लेकिन वो कम है तो आ कहाँ से रहा है, समझ रहे हो। अब दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूँ ट्रेड का डाटा पे। ट्रेड का डाटा यहाँ पे बात करते हैं। देखिए यहाँ पे कल का जो डे यानी कि कल था फ्राइडे, फ्राइडे में पाँच करोड़ पचहत्तर लाख का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हो जाता है एंड कल तक इसका एक सौ बावन करोड़ पच्चीस लाख नेट कलेक्शन इंडिया का हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे एक सौ बयासी करोड़ पचहत्तर लाख ग्रॉस कलेक्शन में आता है एंड ओवरसीज से 76 करोड़, वर्ल्ड वाइड दो सौ अट्ठावन करोड़ पचहत्तर लाख ये बता रहा है। ओवरसीज से छिहत्तर करोड़ बता रहा है, कौन? ट्रेड बता रहा है वेबसाइट सेकनिक। अब मैं आपको यहाँ पे एक डाटा बताता हूँ जो मैंने नाम आपको लिया बताया उनका। देखो भाई डे वन में 1.03 मिलियन ओवरसीज से कलेक्शन आता है, डे टू में 1.70 मिलियन डॉलर डे टू से कलेक्शन आता है, डे थ्री में 2.46 मिलियन डॉलर कलेक्शन आता है, डे फोर में 1.6 मिलियन, डे फाइव में चार सौ फोर थ्री जीरो के एंड डे सिक्स में सिक्स एट फाइव के डॉलर, डे सेवन में टू नाइन जीरो के डॉलर, डे एट में टू वन जीरो के डॉलर, डे नाइन में फोर एट फाइव के डॉलर। टोटल यहाँ पे मिलियन डॉलर ओवरसीज़ का कलेक्शन होता है टोटल नौ दिनों का, और इसका इंडियन जो रुपीज़ है वो बनता है चौहत्तर करोड़ तीन लाख। और यहाँ पे ओवरसीज़ का डे नाइन का कितना बता रहा है ट्रेड, छिहत्तर करोड़, यानी कि फिर भी दो करोड़ यहाँ पे मुझे ऊपर नीचे लग रहा है। ये है दोस्तों जो मैंने आपको बताया ना, ये उनका जो क्रिटिक्स हैं जो आए दिन जो है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन एंड रिव्यूज़ में आगे रहते हैं। जो अभी दोस्तों लगभग लगभग डाटा दिया था उन्होंने थोड़ी देर पहले और देते रहते हैं, मतलब आपने जानते भी होंगे यार उनको। तो अब दोस्तों यहाँ पे जो मेकर्स ने दो सौ बासठ करोड़ का world wide box office collection का जो पोस्टर दिया है वो देखो जो दिया है, ठीक है दे दिया, बहुत अच्छी बात है, और ज़्यादा यहाँ पे फ़र्क नहीं है। दो सौ अट्ठावन करोड़ पचहत्तर लाख यहाँ पे ट्रेड बता रहा है एंड जो मेकर्स बता रहे हैं दो सौ बासठ बता रहे हैं। दो तीन करोड़ का देखो यहाँ पे ना इतना लंबा चौड़ा कोई फ़र्क पड़ता नहीं है और इतना चल भी जाता है, ऊपर नीचे हो जाता है, कोई बात नहीं भाई। देखो ट्रेड जो है अपने हिसाब से काम कर रहा है एंड यहाँ पे जो मेकर्स हैं वो अपने हिसाब से काम कर रहे हैं। अब देखो बात, बात यहाँ पे एक बात और निकल के आई है कि अभी हाल फिलहाल में कुछ ऐसी कंट्रोवर्सी यहाँ पे हुई, आ, मैंने उस बारे में कुछ नहीं बोला और मुझे पता भी नहीं था। जो भी अभी हुई हाल फिलहाल में, मैंने सुना कि भाई मेरे पास कमेंट आएगा भाई किसी का यहाँ पे वीडियो ही उड़ा दिया, तो मुझे इस बारे में नहीं पता कि उसने क्या बोला होगा जो उसकी वीडियो उड़ी और किसके बारे में बोला होगा, और जो उसने बोला है वो एक्चुअली में जिसने बोला है उसने बोला क्या है मुझे ये भी नहीं पता था। ये बाद में मुझे पता लगा कि एक्चुअली में हुआ क्या है। तो देखो भाई यहाँ पे आ, मैं मानता हूँ कि अगर कोई यहाँ पे अच्छा नहीं बोल रहा किसी को तो गलत भी ना बोले। मैं कहता हूँ किसी की भलाई नहीं कर सकते तो बुराई भी नहीं करनी चाहिए। और मैं डे वन से लेके डे अभी डेट आज डे टेन है, मैंने फाइटर को यहाँ पे दोस्तों अच्छा ही बोला है, क्योंकि मूवी देखो ठीक है, भले ही स्टोरी जैसी भी हो जिस भी लेवल पे हो, लेकिन मूवी का जो डायरेक्शन है वो ठीक है। और देखो एक चीज़ और है, मैं मानता हूँ एक चीज़ और है कि पब्लिक एक चीज़ तो आपको भी माननी पड़ेगी, मैं एज ए फैंस आपसे बात कर रहा हूँ, एक चीज़ तो देखो माननी पड़ेगी। चलो ये तो फिल्म बन गई, अब अब जो हुआ सो हुआ, लेकिन आगे के लिए एक चीज़ यहाँ पे माननी पड़ेगी आपको भी, मैं तो मान ही रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे जितने भी फिल्म मेकर्स अगर मेरी कोई वीडियो देख रहा, मैं उनसे एक बात कहना चाहता हूँ कि देखो आ, इंडिया और पाकिस्तान के मुद्दों पे हमने बतेरी फिल्में देख ली हैं, बतेरी फिल्में देख ली हैं और हम थक चुके हैं भाई। कहीं और भी निकलो, कहीं और जाओ, आप ओल्ड मूवीज़ की बात करो, आपने आपने एक मूवी देखी होगी ललकार, जिसमें धर्मेंद्र साहब थे एंड राजेंद्र कुमार साहब थे। एक मूवी और आई थी हकीकत।
उस मूवी को देखो आप, वो भी एक जो है कारगिल की मूवीज़ थी, वो भी एक जंगी फिल्में थी, मतलब जंग पे फिल्में थी। और जो मैंने ललकार मूवी बताई है उसमें भी एरियल एक्शन ही था, उसमें भी एरियल एक्शन था। जो राजेंद्र कुमार थे, धर्मेंद्र के भाई बने हुए थे बड़े, जिसमें माला सिन्हा है, राजेंद्र कुमार एरियल जो, जो अभी इसमें जो स्क्वाडर कमांडर, ये जो ऋतिक रोशन है ना, जिस पोस्ट पे ठीक राजेंद्र कुमार होते हैं और उनका जो जहाज़ होता है वो दुश्मन मुल्क में जाके गिर जाता है। और ठीक वैसे ही जैसे अक्षय ओबराय और करण सिंह ग्रोवर को यहाँ पे पकड़ लिया जाता है, ठीक वैसे ही उनको वहाँ पर भी उस मूवी में पकड़ लिया जाता है। लास्ट में पता लगता है वो ज़िंदा हैं, तो वहाँ पर भी वही चीज़ दिखाई है एंड यहाँ पर भी यही चीज़ दिखाई है, लेकिन वो दिखाया है चाइना से ललकार मूवी में। और वो चीज़ देखो उस दौर में, जबकि वो ज़्यादा उस टाइम पे नज़दीक था, यानी कि सन सैंतालीस के बाद में जब विभाजन हुआ तो वो जो मूवीज़ थी वो काफ़ी करीब थी और सन इकहत्तर के आसपास की वो मूवीज़ हैं। अब आप ये देख लो कि इतने करीबी जब वो लड़ाई हुई कारगिल पे इंडिया और पाकिस्तान की, उन्होंने जब उस दौर में उस लेवल पे मूवी नहीं बनाई, जबकि उनको पता था कि भाई अगर हम इस पे बनाएंगे तो हमारी मूवी बहुत ज़्यादा चलेगी, लेकिन उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने कंटेंट पे ध्यान दिया कि हमें क्या बेस्ट लग रहा है। तो आंखें बंद करके ये ना देखा जाए कि हमें सिर्फ पाकिस्तान पे, अरे भाई और भी जगहें हैं, चाइना है, चाइना पे उन्होंने उस टाइम पे बनाया, जो चाइना का ललकार मूवी में दिखाया, एंड हकीकत फिल्म में भी भाई कहीं ना कहीं चाइना से ही दिखाई, आई थिंक सो, पाकिस्तान का नहीं दिखाया है। तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ सारे फिल्म मेकर्स से कि देखो सौ में से एक दो आ जाए तो हज़म होता है, लेकिन सौ में से निन्यानवे आ जाए तो वहाँ पे ना पब्लिक, मैं एज ए पब्लिक का एक जो नज़रिया है मैं उस पर बात कर रहा हूँ, पब्लिक भी थक चुकी है भाई, कहाँ तक देखें, कहाँ तक, यही चीज़ है और कोई बात नहीं है। मूवी ठीक है बस, यहाँ पे अगर कुछ और मसला होता ना तो मूवी ये बहुत चलती। वो भूल जाओ भाई ये एरिया इलेक्शन है, पेरिया इलेक्शन है, जो भी है, पब्लिक कनेक्ट नहीं कर रही, अरे भाई ऐसा सब बेकार की बात है, सब बेकार। मेन जो मोटिव है वो यही है कि पब्लिक जो है इस चीज़ से अब बाहर निकलना चाहती है, पब्लिक कुछ और देखना चाहती है, बस और कोई मोटिव नहीं है। फिलहाल दोस्तों मेरी बात कोई अच्छी लगी तो आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। तो अभी तक के लिए इतना, मिलता हूँ आपसे अगली किसी वीडियो में। Thanks for watching.